दिल्ली की जंता को बहुत बहुत दिल की घहलायों से धन्यवाद ये सिर्फ जीत नहीं है ये सिर्फ जीत नहीं है बनकि एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है दिल्ली को स्टाफ करने की जिम्मेदारी दिल्ली को चमकाने की जिम्मेदारी तो मैंस के लिए सभी कारिकतां की ओ दिल्ली में हुए नगर निगम की चुनाव परिणाम सामने आ चुके हैं आप 134 सीटों के साथ MCD पर काबिज हो गई है और 15 साल से MCD पर काबिज BJP को 104 सीटों से संतोष करना पड़ा है हाला कि आप की चिंता है कि विधान सभथ चुनावों में उनको 53 फीसदी वोट मिला था लेकिन इस बार 11 प्रतिशत वोट उनके हाथ से निकल गया BJP का स्कोर थोड़ा बढ़कर 49 फीसदी हो गया है हाला कि इन चुनाव परिणाम से साबित हो गया है कि दिल्ली से भी कॉंग्रेस अब साफ हो रही है और भविशय में आप और BJP के बीच 50-50 का मुकाबला होगा हाला कि आपको इस बार मुस्लिम बहुल इलाकों में वोट कम मिला है जो कॉंग्रेस के लिए एक मौका हो सकता है केजरिवाल अपनी पार्टी को राश्ट्रिय पार्टी बनाने में लगे है इन चनावों में जीत का सहरा भी उपमुक्यमंत्री मनी सिसोधिया को पहनाया जा रहा है चर्चा तो ये भी है कि केजरिवाल मोदी के सामने विकल्प बरने के लिए दिल्ली की सत्ता तक छोड़ सकते हैं क्या है इस बात का आधार चलिए वो भी बताएंगे लेकिन उससे पहले बताते हैं कि उपमुक्यमंत्री मनी सिसोधिया के विधान सबाक शेत्र में इस बार क्यों कमल खिल गया दरसल मनी सिसोधिया पटपडगंज से विधायक हैं यहाँ पर MCD के चार वाड आते हैं इन चार वाड में से तीन पर BJP ने जीत दर्च की है सिर्फ पटपडगंज वाड नमबर 197वे इलाके में आम आदमी पार्टी की उम्मीदवार की जीत हुई है बहीं आम आदमी पार्टी के बड़े नेता और स्वास्त मंत्री सतेंडर जैन जो इस वक्त जेल में है और शराब, घोटाले और हवाला कारोबार के आरोपों से घिरे हुए है उनके विधान सभाक्षेतर शकूर बस्ती में BJP ने ही तीन सीटे सरस्वती विहार, पश्चिम विहार और रानी बाग जीत ती है इसके अलावा आतिशी मारलेना की सीट कालका जी से भी तीन वार्डो में BJP ने ही जीत हासिल की है हाला कि एक बाद जो इस जीत के साथ उठने लगी है वो है कि क्या मनी सिसोधिया दिल्ली के नए सीम बन सकते हैं दरसल हिंदी दैनिक अखबार, दैनिक भासकर के मताविक मनी सिसोधिया को दिल्ली में और बड़ी भूमिका मिल सकती है MCD का चुनाव आमादमी पार्टी के लिए इस वक्त एक चुनावती भरा था क्योंकि गुजरात में भी ठीक उसी वक्त चुनाव हो रहे थे और हिमाचल प्रदेश में भी ठीक उसी वक्त चुनाव थे यही वज़े है कि आमादमी पार्टी ने इस बार हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार नहीं किया और अपना पूरा फोकस MCD चुनाव और गुजरात में लगा दिया अरविन केजरिवाल पूरी तरह गुजरात में चुनाव प्रचार में चुटे रहे और सिसोधिया ने दिल्ली में मोडचा समाला इसलिए आप इस जीत को मनी सिसोधिया के खाते में डाल रही है आमादमी पार्टी के सूत्रों के मताबिक इस जीत के बाद सिसोधिया को दिल्ली में बड़ी भूमिका मिल सकती है और मुख्यमंत्री अरविन केजरिवाल रास्ट्रे अस्तर पर बढ़ने के लिए मुक्त हो सकते है सिसोधिया के लिए ये भूमिका मुख्यमंत्री पत्की हो सकती है हाला कि पार्टी कुछरात के नतीजों का इस वक्त इंतजार कर रही है वैसे MCD के रिजल्ट में सिर्फ आप ही आप है अर्विन केज्रिवाल की आम आदमी पार्टी की जाड़ू आस्मान चूम रही है 15 साल से नगर निगम में काविज बीजेपी को आम आदमी पार्टी ने उखाड फेका है